हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे गीता के आत्मप्रबंधन यानी कि self management in जो गीता है उसमें गीता में आत्मप्रबन्धन के अनुसार जो इंद्रिय, मन और बुद्धि के अंतःकरण के संबंध जो बताया गया है विस्तार पूर्वक उसका वर्णन करेंगे। इंद्रिय, मन, बुद्धि के बारे में कि आत्मप्रबन्धन में क्या क्या बताया गया है, ठीक है, कैसे इस पर नियंत्रण करते हैं, कैसे क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है, इसी के बारे में हम डिस्कशन करेंगे अच्छे ढंग से। चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो गीता में आत्मप्रबन्धन के अनुसार जो बताया गया है इंद्रिय, मन और बुद्धि का अंतर संबंध एक ही जैसा होता है, ठीक है। जो ये तीनों जो होते हैं इंद्रिय, मन, बुद्धि लगभग एक ही जैसा होता है, थोड़ा थोड़ा काम अलग होता है परंतु बहुत ज़्यादा डिफरेंस उसमें माना जाता है, ठीक है। इसे बहुत अच्छे ढंग से समझना बहुत ज़रूरी है। परंतु अतः अंतःसाक्ष्य करके देखें तो कहने का मतलब ये बोल रहा है कि मन और बुद्धि जो है एक जैसे होते हैं, परंतु अंतःसाक्ष्य करके देखें तो बहुत थोड़ा ही इन सब के बीच में अंतर होता है, जो कि बड़ी तीव्र गति से ये इंद्रिय, मन, बुद्धि काम कर रहे होते हैं, ठीक है। इंद्रिय के बारे में आप जानते हैं कि कितनी चपलता से ये काम करती हैं। गीता के आत्मप्रबन्धन में बताया गया है कि शब्द, रूप, रस, गंध, स्पर्श इन विषयों का सेवन इंद्रियों के द्वारा ही होता है, ठीक है। जो भी रूप, रस, गंध, स्पर्श जो होता है वो हम इंद्रियों के द्वारा देखते हैं, ठीक है। चाहे वो कर्म इंद्रिया हो, ज्ञान इंद्रिया, ज्ञान इंद्रियों के द्वारा हम देखते हैं, सोचते हैं, मंथन करते हैं, ठीक है, और कर्म इंद्रियों के द्वारा कार्य करते हैं, ठीक है, होता है। और ज्ञानेंद्रियों के विषय में मन भोग मन के द्वारा ही किए जाते हैं, ठीक है। अगर इसका आप नोट्स बना लेते हैं तो ज़्यादा सही है, आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है। हाँ, अतः हम यह कह सकते हैं कि इंद्रिय निग्रह के द्वारा ही काम का परित्याग संभव है, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि इंद्रिय के द्वारा ही काम का किया जा सकता है। श्रोतादि पंच ज्ञानेंद्रियों को सूक्ष्म अंतस्थिति और व्यापक आदि गुणों से युक्त होने के कारण श्रेष्ठ कहा जाता है। इसे क्यों कहा जाता है? क्योंकि सभी गुणों से ये युक्त होती हैं ज्ञानेंद्रियाँ। गीता के आत्मप्रबन्धन में बताया गया है कि निश्चित रूप से प्रयत्नशील विद्वान मनुष्य के भी मन को मत देने वाली इंद्रियां बलपूर्वक विषयों की ओर खींच लेती हैं। कहने का मतलब यह है कि जो बहुत बुद्धिमान व्यक्ति है उसे भी ये इंद्रियां और मन जो होता है ना विचलित कर सकता है, इसीलिए बुद्धि क्या कहती है, इस पर कंट्रोल करके रखती है, ठीक है। इंद्रिय मन बुद्धि, इंद्रियां मन को इंद्रियां कंट्रोल करती हैं, मन को बुद्धि करता है, बुद्धि को आत्मा करता है, ठीक है। ये रिलेशन आपको आगे देखने को मिल जाएगा। गीता में इंद्रियों के बारे में बहुत ही अच्छे ढंग से बताया गया है कि यततो हापि कौन्तेय पुरुषस्य विपश्चितः इंद्रियाणां प्रमाथिनी हरन्ति प्रसंभव मनः, ठीक है। कहा गया है कि यह यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन को बताना चाहते हैं उस समय, क्योंकि देखो गीता में रिलेटेड जो है आत्मप्रबन्धन वो गीता से लिया गया है। श्रीमद् भगवद गीता जो भीष्म पर्व से है, ठीक है, 18 अध्याय है, 700 श्लोक है। उसी में से एक श्लोक यहाँ पे बताया गया है कि अर्जुन को समझा रहे हैं कि स्थित प्रज्ञ होना बहुत सरल नहीं है, क्योंकि इंद्रियां इतनी बलशाली होती हैं कि वे संयम के लिए प्रयासरत ज्ञानवान मनुष्य के मन को भी विषयों की ओर हर लेती हैं, ठीक है। इसलिए ये मत सोचो कि स्थित प्रज्ञ होना बहुत ज़रूरी है, हम जो चीज़ें सोच रहे हैं वो आसानी से सोच के कर लेंगे, नहीं, उनमें अगर आप भ्रम में आ जाते हैं तो आपको बहुत अंदर तक खींच लेती हैं, ठीक है, आपको लक्ष्य से विचलित कर देती हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि योगी तपस्वी लोग ही लोग भी ब्रह्म आकृष्ट के कारण अपने मन को वश में न करके इंद्रिय द्वारा विषय वासना की ओर आकृष्ट होकर अपने योग से भ्रष्ट हो जाते हैं, ठीक है। जो जैसे योगी योगी होते हैं वो भी ब्रह्म को प्राप्त नहीं कर पाते, इतना आसान नहीं है, ठीक है। आपने बहुत सारी कहानियाँ सुनी होंगी जहाँ पे वासना की तरफ इंद्रियाँ बहुत ज़्यादा विचलित हो जाती हैं, ठीक है। इंद्रियों का विचलन सिर्फ वासना की तरफ नहीं है, उनका मतलब कि मेन चीज़ जो ध्यान लगा रहे उससे विचलन हो जाना, ठीक है, अच्छे ढंग से उस पर विचार नहीं कर पाना। अतः मन रूपी लगाम इंद्रियों रूपी घोड़े, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि मन लगाम जो है इंद्रियों को कहा गया और मन रूपी लगाम, ठीक है, इंद्रिय रूपी घोड़े, इंद्रियों को घोड़ा कहा गया है, ठीक है, पर सर्वदा कसी हुई होनी चाहिए जिससे कि इंद्रियां मन को विषयों की ओर न ले जा पाए, अपितु मन बुद्धि के आदेश पर इंद्रिय कार्य करे। यह निरंतर अभ्यास से ही संभव है। आत्मप्रबंधन में इंद्रिय निग्रह परमावश्यक है, नहीं तो मनुष्य आत्मप्रबंधन में सफल नहीं हो सकता, ठीक है। जब तक आप इंद्रियों पर निग्रह या क्या कहते हैं अपना कंट्रोल नहीं रखेंगे तब तक आप आत्मप्रबंधन की ओर नहीं बढ़ सकते हैं, ठीक है, अपने मन को वश में नहीं कर सकते। उचित समय पर, ठीक है, उचित समय पर उचित व विहित कार्य करना यह आत्मप्रबंधन से ही संभव है, ठीक है। कौन सा कार्य कब करना है आत्मप्रबंधन से ही होता है। जिस मनुष्य की इंद्रियां अभ्यास बल से उसके वश में है उससे प्रज्ञा बुद्धि प्रतिष्ठित होती है और वह स्थित प्रज्ञ कहलाता है, ठीक है। जिसकी बुद्धि सही से काम कर रही होती है, अपने विषयों की ओर नहीं भागने देती, वह इंद्रियों को वश में रखती है, मन को भी लगाम में रखती है, वैसे व्यक्ति क्या कहते हैं, स्थित प्रज्ञ कहला जाता है। और अपने मन को तो कोई मोल ही नहीं होता, ठीक है। मन की बात करें तो उसका तो कोई मोल ही नहीं, कभी कभार कभी इधर है कभी उधर, कभी दाएं कभी बाएं। आप सोच रहे हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, मेरे कहने का मतलब है कि कितना चंचल होता है जो कि हम महसूस कर सकते हैं, इसलिए इसे इंद्रियों में छठे मन को आश्रय दिया गया, ठीक है। मन को क्या गया, छठी इंद्रिया बोला गया है, ठीक है। हाँ, जब विषयों में विस्तृत इंद्रियां अर्थात विषयों का सेवन, ये मन का शुरुआत हो गई, ठीक है। अभी इंद्रिय के बारे में पढ़ रहे थे, मन की शुरुआत हो गई। हाँ, विषयों का सेवन करती हुई इंद्रियों के मध्य जो मन अनुसरण करने लगता है, आत्मप्रबंधन में मन का परिप्रेक्ष्य अच्छी तरह से देखा जा सकता है। श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि इंद्रियाणाम ही चरता यन्मनो अनुविधीयते तदस्य हरति प्रज्ञा अनुर्वानिवाम्भसि। इसका अर्थात यह हुआ कि जब मन सांसारिक विषयों में भटकती हुई इंद्रियों के पीछे जाने लगता है तब वह मनुष्य की बुद्धि को क्या कहता है, हर लेता है, अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। जैसे वायु जल में नाव को हवा से बाहर ले जाती है, ठीक है। जैसे आप जल में जा रहे हैं, नाव चला रहे हैं, परंतु हवा आने से नौका आपकी दूसरी दिशा में चली जाती है। ऐसे ही बता रहा है कि मनोनिग्रह, इसीलिए मनोनिग्रह आवश्यक है कि मन को आप कंट्रोल करिए जिससे इंद्रियां आपके कंट्रोल में रहो और आपके अनुसार चले। मन रूपी लगाम ढीली होने के कारण इंद्रियां भटकने लगती हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, अपनी इंद्रियों को मन से कंट्रोल करके रखना चाहिए, वरना वो भटकने लगती हैं।
यदि मन वश में नहीं होगा तो इंद्रियां उसे अपनी ओर खींचेंगी और बुद्धि को भी हर लेंगी। इसीलिए मन का शक्तिशाली होना आवश्यक है। यही श्री कृष्ण अर्जुन को बताना चाहते थे, ठीक है। जब अर्जुन क्या कहते हैं, लड़ाई नहीं लड़ते क्योंकि उनके सामने वही के घर वाले होते हैं, तो अब ये समझाया जाता है कि मनोनिग्रह इंद्रिय निग्रह सरल तो नहीं परंतु असंभव भी नहीं है, इसलिए तुम अपने मन को कंट्रोल करो और काबू पाओ, ठीक है। बुद्धि का परम आवश्यकता क्यों है? क्योंकि ये तीनों आपस में मिलकर सरलता से काम करते हैं, ठीक है। देखो, इंद्रिय मन बुद्धि, इंद्रियों को कंट्रोल करता है मन, मन को कंट्रोल करता है बुद्धि, बुद्धि को आत्मा, फिर परमात्मा, ठीक है। हाँ, ये सारी चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। संदेह के दायरे में रहता है, ठीक है। जो मन होता है ना वो बहुत क्या कहते हैं, संदेह के दायरे में रहता है, इसीलिए उसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। मन को बुद्धि ही कंट्रोल कर पाती है, इंद्रियों को क्या करता है, मन करता है। यह बुद्धि निर्णय लेती है कि कौन सा कार्य आपको करना है, कौन सा कार्य नहीं, ठीक है। इसी के लिए आपको एक यहाँ पे श्लोक दिया गया है कि इंद्रियाणि परायाहुरिंद्रियेभ्यः परम मनः मनस्तु परा बुद्धिर्यो बुद्धे परतस्तु सः, ठीक है। इसका मतलब यह है कि ज्ञान प्राप्ति के लिए कामना का नाश करना आवश्यक है, ठीक है। कामना का जो है नाश करना आवश्यक है। कामना अर्थात इच्छा जो है उसे नाश करो, ठीक है। धीरे धीरे अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ करो, कर्म करो, ठीक है। आप कामना करो कि यार मुझे ये चीज़ मिल जाए, ये चीज़ मिल जाए, परंतु आप कर्म नहीं कर रहे हैं तो ये चीज़ गलत है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसलिए बोला गया कि यह मन जो है ना, इसलिए बोला गया है कि यह मन जो है बुद्धि और इंद्रियों के वास करती है, ठीक है। और जीव के ज्ञान को, और जीव के ज्ञान को ढककर उसे मोह में डालती है। अतः इंद्रिय निग्रह के द्वारा ही मन का परित्याग संभव है। श्रोतादि पंच ज्ञानेंद्रियों को सूक्ष्म अंतर्स्थिति और व्यापक आदि गुणों से युक्त होने के कारण श्रेष्ठ कहते हैं। इंद्रियों की अपेक्षा मन को श्रेष्ठ इसलिए कहा गया है कि क्योंकि जो संकल्प विकल्प मन के द्वारा ही होता है, ठीक है। जो संकल्प विकल्प होता है वो मन के द्वारा, जब तक आप संकल्प नहीं करेंगे, सोचेंगे नहीं, तब तक आपके सामने विकल्प की प्रस्तुति ही नहीं होगी, क्योंकि आपकी तो इंद्रियां इधर उधर भटक रही हैं, कुछ जाना आपको लक्ष्य की तरफ है, आपको कुछ और सोच रहे हैं, ठीक है। कभी कभी होता है ना, जैसे आप जा रहे हो घर से, आपको जाना होता है कि यार मुझे 1 घंटे के अंदर कहाँ पहुँचना है, दिल्ली पहुँचना है, परंतु आप रास्ते में सोचते हैं यार थोड़ा इधर घूम लेते हैं, गुड़गांव भी मिल गया है, थोड़ा इधर भी घूम लेते हैं, अभी मेरठ भी पड़ा है उधर भी थोड़ा घूम लेते हैं, ठीक है। इससे क्या कहते हैं कि आपकी टाइम जो होता है वो लॉस हो जाता है। वही बताया जा रहा है कि संकल्प विकल्प के द्वारा ही होता है, मन विचार करता है अतः इंद्रियों के विषय की ओर प्रेरित करता है, ठीक है। मन की अपेक्षा बुद्धि की विवेक शक्ति द्वारा मन कार्य करता है। बुद्धि निश्चयात्मक होती है, परंतु बुद्धि को देखने वाला परमात्मा श्रेष्ठतम होता है, ठीक है। जो बुद्धि को देखने वाला होता है वो परमात्मा होता है। बुद्धि को कंट्रोल कौन करता है? आत्मा ही करती है, ठीक है। हाँ, अब ये देखो यहाँ पे जो मैं बोल रहा था कि आपको आगे आपका रिलेशन मिल जाएगा, क्या है वो ये रहा। तो ये देखो, जैसे इंद्रियों को कंट्रोल कौन करता है? मन। मन इंद्रियों से ऊपर मन इसलिए रखा गया है क्योंकि मन को इंद्रियों को कंट्रोल मन करता है, मन को करता है बुद्धि, बुद्धि को आत्मा, आत्मा से परमात्मा, और परमात्मा मतलब हो गया प्रकृति। आत्मा मतलब दो चीज़ें होती हैं आत्मा, ठीक है, एक जीवात्मा होती है एक, और एक क्या कहते हैं, इसमें दो होते हैं, मुझे इसमें ध्यान नहीं आ रहा, एक तो जीवों वाला होता है, एक मनुष्य वाला, हाँ उसे ध्यान नहीं आ रहा, बाद किसी वीडियो में डिस्कशन करेंगे, पर इतना ध्यान है कि बुद्धि को कौन कंट्रोल करता है, आत्मा करता है। उसी प्रकार शरीर रूपी, इसमें बताया गया कि उसी प्रकार शरीर रूपी रथ में इंद्रिय रूपी घोड़े, मन रूपी लगाम और बुद्धि रूपी सारथी महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये जो शब्द दो लाइन लिखी गई ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी प्रकार शरीर रूपी रथ, शरीर को रथ बताया गया है, इंद्रिय रूपी घोड़े, इंद्रियों को घोड़ा बताया गया है, मन रूपी लगाम, मन को लगाम बताया गया, बुद्धि रूपी सारथी, ठीक है। जब देखो रथ को कौन चलाता है, सारथी चलाता है, ठीक है। ले किसको जाता है, शरीर को, यानी कि रथ जो है वो शरीर हो गया, इंद्रिय क्या हो गया, घोड़े हो गया, मन कौन हो गया, लगाम हो गया, और बुद्धि क्या हो गया, सारथी हो गया, जो सही डायरेक्शन में ले जाता है, महत्वपूर्ण है, ठीक है। उसी प्रकार सारथी शरीर रूपी रथ से अधिक महत्वपूर्ण आत्मा रूपी रथी है, क्योंकि बिना रथी के रथ गतिशील नहीं हो सकता है, ठीक है। वाह, बहुत अच्छी लाइन लिखी गई है, आप जरूर लिखिएगा, ठीक है। क्योंकि बिना रथी के रथ गतिशील नहीं होगा, सारथी रथी के बिना रथ को गति नहीं देगा, सारथी के हाथ में लगाम होगी तभी घोड़े उचित दिशा में गतिशील होंगे, ठीक है। जब तक आपके हाथ में लगाम होगी तभी आप इधर उधर घुमा पाएंगे, आपको जाना है दाएं चला जाएगा बाएं, तो समझ नहीं आएगा किधर जा रहा है, ठीक है। तो इसीलिए सर्वप्रथम आत्मा को सर्वश्रेष्ठ, फिर बुद्धि को, फिर मन को, यही वाली चीज़ जो यहाँ मैंने डायरेक्ट बताया गया है वही चीज़ यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है। फिर बुद्धि को, फिर मन को, फिर इंद्रियों को श्रेष्ठ बताया है। कठोपनिषद में भी कहा गया है कि आत्मप्रबंधन हेतु इंद्रिय, मन, बुद्धि व आत्मा की भूमिका का ज्ञान आवश्यक है, क्योंकि इंद्रिय निग्रह के द्वारा ही आत्मप्रबंधन संभव है, ठीक है। इंद्रिय निग्रह के द्वारा ही आत्म प्रबंधन संभव है। तो आत्म प्रबंधन के बारे में कोशिश करता हूँ कि आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी, इंद्रिय मन बुद्धि को कैसे कंट्रोल करता है, किस तरह से एग्जाम्पल रथ का दिया गया है, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। Thank you so much all of you. Channel पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा लोगों तक, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।